नमस्ते, dessi mint channel में आपका swagat he. आप देख सकते हैं हमारी instant chakli कितनी क्रिस्पी बनी हुई है, जो हम बनाने जा रहे हैं गेहूं के आटे से। आप मानोगे नहीं, गेहूं के आटे से बनी chakli बहुत ही ज़्यादा टेस्टी, क्रिस्पी और स्वादिष्ट होती है। सबसे पहले एक बाउल गेहूं का आटा लिया है। गेहूं के आटे को हमें इस तरह से वाइट कलर कपड़े में डाल देना है। डालने के बाद उसको हमें अच्छी तरह से गांठ बांध देना है, जिस तरह गुठली तैयार होती है उस तरह से। ये हमें टाइट अच्छी तरह से बांध लेनी है, जिससे कि वो सील ना हो जाए। अब मैंने एक कुकर लिया है। कुकर में हमें ये गुठली डालकर ढककर उसे तीन सीटी तक पकने देना है। कुकर की सीटी कंप्लीट हो चुकी है। अब इसे मैं ओपन कर रही हूँ। आप देख सकते हैं इस तरह से हमें गुठली बाहर निकाल लेनी है। आटे की गुठली को हमें धीरे-धीरे खोल लेना है। गरम है कपड़ा इसलिए मैं धीरे कर रही हूँ। देख सकते हैं आटा हमारा बॉल की तरह रेडी हो गया है। अब इसे हमें तोड़कर अच्छी तरह से इसके टुकड़े कर लेने हैं। अब इस आटे को मिक्सर में ग्राइंड करके लेना है। फ्रेंड्स, इस तरह से आप chakli बनाओगे तो बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी और टेस्टी बनेगी। ग्राइंड करने के बाद अब इसे हम एक बाउल में निकाल लेते हैं। टेस्ट के लिए अब इसमें मैं एक टेबलस्पून सीसम सीड यानी सफ़ेद तिल डाल रही हूँ। उसके बाद एक टेबलस्पून अजवाइन। स्पाइसी बनने के लिए दो tablespoon red chilli powder add कर रही हूँ। टू टेबलस्पून कुकिंग ऑयल गरम किया हुआ ऐड करना है। सारे इंग्रेडिएंट को हमें एक साथ मिक्स कर लेना है। टेस्ट अनुसार नमक ऐड कर लेना है। उसके बाद सारे इंग्रेडिएंट को फिर से मिक्स कर लेना है। सारे इंग्रेडिएंट में थोड़ा-थोड़ा सा बॉयल वाटर लेके मिक्स कर लेना है।
इस तरह से अच्छे से आटे को गूंथ लेना है। नीड करके हमें डो तैयार कर लेना है। फ्रेंड्स, हम बिना मैदे के या मल्टीग्रेन आटे के बिना भी अच्छी क्रिस्पी चकली बना सकते हैं। हाँ, मैंने लिया है चकली मेकर। चकली मेकर में हमें डो को अच्छी तरह से डाल देना है। चकली मेकर को टाइटली यहाँ पे फिक्स कर लिया है। यहाँ पर मैंने लिया है टिश्यू पेपर। आप डायरेक्टली भी प्लेट में चकली को घुमाकर डाल सकते हैं। जैसे हम जलेबी करते हैं वैसे ही चकली को घुमा घुमा कर इसके एजेस को कंप्लीट कर लेना है। ऐसे ही राउंड शेप में सारी चकली बना लेनी है। मीडियम फ्लेम पे मैंने कुकिंग ऑयल गरम करने रख दिया है। अब इसमें हमें चकली धीमे धीमे डाल देनी है। चकली को अच्छी तरह से फ्राई कर लेना है। वन साइड फ्राई हो जाए तो हमें सेकंड साइड चेंज कर लेना है। याद रखो हमें मीडियम फ्लेम पे ही रखना है।
रखिए।
अगर तेल हमारा ज़्यादा गर्म होगा तो चकली ऊपर से रेड हो जाएंगी, अंदर से क्रिस्प नहीं बनेगी। आप देख सकते हैं हमारी चकली गोल्डन ब्राउन हो चुकी है। चकली को छन्नी में अच्छी तरह से छान लेना है ताकि इसका एक्सेस ऑयल सब निकल जाए और टिश्यू पेपर में हमें इसे अब डाल देना है। गेहूं के आटे से बनी इंस्टेंट क्रिस्पी चकली रेडी है। आपको अगर hamari recipe पसंद आए तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें।